हेलो एव्रिवन कैसे हैं हम सब लोग तो आज की वीडियो में हम CPC स्टार्ट करने वाले हैं तो चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बैल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहें तो चलिए तो यह roadmap रहेगा आज की ग्लास का historical background देखेंगे हम commencement, object, scheme और code at a glance यह सब चीज़ें आज हम पढ़ेंगे चलिए स्टार्ट करते हैं law, law बेसिकली दो टाइप का होता है ठीक है आपको पता ही होगा प्रोसीजरल ला और इसे हम objective लाई बोलती है objective लाई ठीक है और substantive लाई substantive लाई प्रोसीजरल लाई में आपको पता जैसे है CPC, CPC आती है और CRPC, substantive लाई में क्या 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 आते है हमारे Indian Penal Code, Indian Contract Act 1872 और TPA 1882 SRA specifically effect 1963 ठीक है तो यह आपको अगर पता चल गया प्रोसीजरल लाई और substantive लाई और substantive लाई का क्या होता है ठीक है यह क्या करता है इत डेटरमाईंस देटरमाईंस देटरमाईंस दाराइट्स and liabilities of the parties liabilities of the parties और प्रोसीजरल लाई प्रोसीजरल लाई जो है इनी लाईज को एंफोर्स करने की बात करता है enforcement of those rights and liabilities ठीक है यहां तक क्लीर है प्रोसीजरल लाई substantive लाई ठीक है substantive लाई डेटरमाईंस करता है डेटरमाईंस देटरमाईंस देटराइट्स and liabilities of the parties और प्रोसीजरल लाई जो है उनी डाइट्स को और liabilities को enforce करने की बात करता है ठीक है चलिए next देखते है थोड़ी सी example देखने इसमें कि court को कैसे पता चलता है how court decide that whether the matter is a civil suit or a criminal suit ठीक है criminal matter है court कैसे decide करता है civil matter होते है ठीक है civil matters and criminal matters अब जितने भी Indian contract act के matter होते हैं जहां टाट के matter होते हैं जहां property related disputes होते हैं वो क्या होते हैं civil matters होते हैं ठीक है उन्हें court civil matters के अंदर consider करता है और जो criminal matter है इसकी example आप IPC ले सकते हैं ठीक है Indian criminal court में जो भी defined है वो सारे criminal matters होते हैं ठीक है तो हम इसको कह सकते हैं civil matters are civil matters are dealt under cpc under cpc ठीक है और जो cpc है cpc is applicable in civil courts ठीक है जी तो criminal matters के बात करें हम तो criminal matters ठीक है तो रड़त अन्हें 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 under cpc ठीक है जीक है और cpc is applicable in applicable in criminal courts criminal courts ठीक है और एक बात और जो ध्यान में रखने वाली है that is the Indian Evidence Act है Indian Evidence Act ठीक है ये दो नों को applicable करता है ठीक है इस applicable to both civil and civil and criminal matters ठीक है ठीक है? चलिए फिर आगे हम देखते है historical background of CPC तो before 1859, 1859 से पहले there were no uniform civil code of civil procedure कोई भी uniform code of civil procedure नहीं था there were different systems of civil procedure in different parts of the country हर part में अलग-अलग civil procedure उनका अपना प्रोसीजर था तो कोई भी uniform code नहीं था तो इसलिए इसकी जुरूरत पड़ी civil CPC को लाने की और in in 1859 for the first time a code was enacted a code was enacted code enacted किया 1859 में क्यूंकि इससे पहले कोई civil uniform code था नहीं तो 1859 में first time civil procedure code को enact किया गया एक code को enact किया गया बट उसके भी बहुत सारी defects है ठीक है but has many defects many defects because it was not applicable in whole of British India टीक है जी हर जग ही अप्लीकेबल नहीं था ठीक है तरफ आट जी अहर जग हाब अप्लीक है आप अगी अहीं था ठीक है तृ उसके बाद क्या हुआ, 1877 में निया कोड इनक्ट हुआ, ठीक है, in 1877, a new code was enacted, ठीक है, फिर amendments, उसके बाद amendment होती ही गई, ठीक है, 1951 में एक amendment हुई, amendments, different amendments, ठीक है, amendments, later on, ठीक है, बहुँ सारी amendment हुई, जैसे, 1951 में हुई, 1951 में हुई, 1956 में हुई, ठीक है जी, 1976 में हुई, अब जैसे, 1976 वाली amendment थी, इसे हम कह सकते है, ठीक है, इसे में अमें अमेंडमेंड, ठीक है, अब इसमें, लाग मिशन ने, बहु सारे, रिक्मेंटेशन दीक, ठीक है, लाग मिशन, made, several recommendations, several recommendations, ठीक है, और फाइनली, जो यह जो अमेंडमेंड सी, यह सारी, 1908 में भी यह हुई, ठीक है, इन्ही को आगे consider किया गया, ठीक है, अब इसके बाद, दो major amendments और हुई, ठीक है, two major amendments, ठीक है, दो major amendments और हुई, कौन-कौन सी, amendment act 1999 and amendment act 2002, ठीक है, यह दो amendments रुई इसके बाद, और इनकी enforcement date कौन सी थी, इनकी जो enforcement date थी, enforcement date वो थी, with effect from first July, first July 2002, यह इसकी enforcement date थी, ठीक है जी, फिर जो इसके, जो changes हुई, इन amendments में, वो क्या थी, ठीक है, यह basically major changes थी, इसमें बहुत सारे changes किये गए, CPC में, ठीक है, in several matters, such as issuing of someone's, filing of written statement, amendment of leadings, यह सारे changes कियी, production of documents, examination of witness के related, pronouncement of judgments, preparation of decree, sorry, यह degree है, sorry, preparation of decree, degree है यह, ठीक है, एक्सेटरा, a time limit is prescribed, जी, लिक्री, a time limit is prescribed, इनकी सब चीजों की, एक time limit prescribed की, कि इतने समय में, यह सारी चीज़े होनी चाहिए, ठीक है, different, different, preparation of decree, कितनी देर में हमने prepare करनी है, यह सारी चीज़े है, फिर, a new provision for settlement of disputes, outside the court has been introduced, जिसके हम, alternate dispute resolution, ADR का introduced किया गया, इसमें, इसमेंडमेंट में, और number of adjustments have been restricted, तारीख पे तारीख वाला system जो है, वो भी restrict किया गया, फिर, provision for recording of evidence, by the court commissioner has been appointed, has been made, ठीक है, अब, जो court commissioner, जो appoint किया जाता था, वो भी, recording of evidence कर सकता है, evidence record कर सकता था, endless arguments, all sort to be shortened by, empowering the court, to fix a time limit for oral arguments, by permitting written arguments, to be placed on record by the parties, इसका भी एक, time limit, fix कि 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 कि, ठीक है, court का एक एक, आप time limit, fix कर सकते हो, और, a provision is made, for filing of appeal in the court, which pass the decree, ठीक है, or institution of appeal, against the judgment is allowed, ठीक है, appeal कर सकते थे आप, ठीक है, where the decree is not run up, scope of first appeal, second appeal, letters patent appeal, and revision has been curtailed, ठीक है, यह सारे changes जो है, इसमें किये गए, ठीक है जी, अब letter patent appeal, यह क्या होता है, ठीक है, यह where appeal होती है, is an appeal, letter patent appeal, ठीक है जी, letter patent appeal में क्या होता है, petitioner जो है, appeal करता है, appeal करता है, single judgment के खिलाफ, ठीक है, उसे without going to supreme court, उसके पास पहले जी option रहता है, कि आप, उसी court में, DB के पास, double bench के पास, आप appeal कर सकते हो, ठीक है, that is letter patent appeal, ऐसे आपको, high court के बाद सीथे supreme court जाना पड़ता है, ठीक है, लेकिन, इस provision के डालने के बाद, आप, same court में, single judge का अगर, फैसला है, ठीक है, तो उस के खिलाफ, उस judgment के खिलाफ, आप double bench में जा सकते थी, ठीक है, ये भी important amendment थी, इसी court, ठीक है, इसी amendment में ये भी, जो 99 and 2002 के बाद ही, ये amendment में code की गई, ठीक है, फिर आथ है commencement, इसकी अगर हम बात करें, the code of, sorry, the code of CPC is applicable, with effect from, 1st January, January 1908, ठीक है, ये आपको याद रखना है, 1st January 1908 से ये applicable हुआ, और ये, whole of India को extend करता है, ठीक है, extends to, whole of, India, including JNK भी, ठीक है, JNK में भी होता है, ये, क्योंकि, after JNK, ये organization act 2019, इसके बाद ये, JNK में भी applicable हो चुका है, ठीक है, और, but, it is not applicable to, not, applicable, to, state of Nagaland, state of Nagaland, state of Nagaland, and other tribal areas, यहाँ पर ये applicable नहीं था, अब ये applicable क्यों नहीं था, because their respective customer laws, उनके जो अपने respective customer laws है, वो वहाँ पर अभी भी, वो applicable होते हैं, ठीक है, और applicable in their, in the tribal areas, और ये, यही चीज़ आपको, as mentioned, mention की गई है, कहाँ पर, constitution के six schedule में, as mentioned, in, schedule, six of the, constitution, of India, ठीक है यहाँ तक समझा गया आपको, CPC applicable है, ठीक है, all of India में, JNK में भी applicable है, but state of Nogaland में, यह other travel areas में, यह applicable नहीं है, और यह provision mention किया गया है, हमारे constitution के six schedule में, ठीक है, next देखते हैं, अब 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 जट क्या है, score का, ठीक है जी, यहाँ की preamble of the code, तो preamble क्या गयता है, इसका, it is to consolidate, consolidate, it is to consolidate, and amend the laws, relating to the procedure of the courts of civil judicature. ठीक है जी, यह consolidate करता है यह, इसका object क्या है, जितने भी laws हैं हमारे, उन्हें consolidate करना, ठीक है, to put all rules and civil laws under one umbrella, ठीक है, यह इसका मकसद था, ठीक है, consolidate किसको करना, to put, to put all rules, all rules and civil laws under one umbrella, ठीक है, ठीक है, फिर नेक्स देखते हैं हम, scheme of the code, अब CPC में आपको बता है, sections हैं, orders हैं, parts हैं, इस तरह इसको divide किया गया, CPC में, आपका क्या है, इसको करदे चेंगे लगते हैं, इसमें आ गया आपके, sections, or, orders, अब पार्स कितने हैं इसके टोटल, 11 parts हैं इसमें, और, 158, sections हैं, इसमें, 5 schedules हैं, और, schedule 1 में, 51 orders हैं, इसमें, ठीक है, रोटल शेडूल इसके दोटने हैं, 5, यह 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 sections है, यह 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 सेक्शन्स हैं, इस और राफ, और राफ, सबस्टन्टिब नेचर, to substantive nature खेकि और एदल and sections can be amended by legislature sections country भी मेंदेज बाई दाइस नेचर ठीक है लिए और यह जो ओर्डर्स है इस आर आफ और आफ प्रोसीजरल नेचर प्रोसीजरल नेचर ठीक है और यहने कौन अमेंड करता है अमेंड़ बाई हाई कोट और्डर्स को हाई कोट अमेंड कर सकता है ठीक है अमेंड़ बाई हाई कोट उनकी रूल मेकिंग पावर इसके पास होती है हाई कोट के पास होती है ठीक है रूर making power to high court ठीक है फिर हम देखते हैं CPC को पूरा एक CPC at a glance कैसे हम देख सकते हैं इसको अब इसमें या था कि हमने CPC को कैसे understand कर सकते हैं हम CPC को कैसे understand कर सकते हैं how to understand code ठीक है जी two ways में दो तरीकों से हम इसे understand कर सकते हैं कौन-कौन से एक तो हो गया by interlinking sections and orders हम sections को interlink करके भी इसको समसकते हैं और हम bare act को थारोड़ी read कर सकते हैं ठीक है उसके सारे provisions को पढ़ेंगे ठीक है और उसका एक brief outlook ले सकते हैं ठीक है how to understand the code two ways में हम understand कर सकते हैं Ann probरे फीस में अगा थे इंसका खजिर करके आप एक भी जारेंगे यृज रिदाने इंसकों बदार सकते हैं ऐसा यृज डम झारुए कर सकते हैं गॉल उसके पेरेंगे योज Read all the provisions of the code and take a brief outlook. ठीक हजी? अब इसमें code प्रिलिमिनरी से स्टार्ट होता है, ठीक है? फिर्स्ट पोर्शन क्या आता है इसके? प्रिलिमिनरी इसमें आती है आती है आपकी sections 1-8 ठीक है जी? फिर आता है part 1 suits, part 1 suits आता है, इसमें sections आती है आपकी sections 9 to 35 9 to 35 B और इसके data जो orders है, ठीक है? part 1 में orders आती है, आपके 1 to 20 तक, ठीक है जी? फिर आता है आपका part 2 इसको आप एक बार अच्छी तरह से याद कर लेना, ठीक है? इसमें से direct question पूछ लेते हैं, ठीक है? कौन सा order किस से related है, section ये क्या है, section नंबर पूछ लें कहीं बार, ठीक है? तो इसको आपको एक बार पूरे इंडेक्स को आपको अच्छी तरह से याद कर लेना है, part 2 में execution of decree आता है, execution of decree, जिसके शेच्छी तरह से आता है, order आता है, order 21 order 21 deal करता है इसके साथ ठीक है और पार्ट 3 जो है टे कुछ आपको टीट ही आपकी अधिछन सेवाई आपकी सेवाई ल्युक्ट अठीक है अबका पाण यू पांका प्रॉफ ठीक ह्िटेकर गाल गुरी। पार्ट फॉर और फाइफ sections आया थी अबकी 79 293 यह किसे जील करते हैं suits in special cases ठीक है जी core order orders में related है order 27 and 27 to 37 order 27 to 37 तक फिर आईता आपका part 6 part 6 में sections आगी आपकी 94 to 95 that is supplemental proceedings supplementary proceedings और order इसमें later यह आगा इसकी supplementary proceedings part 7 and part 8 सेक्शन्स आगे स्की 962115 ठीक जी इसमें आजाती है आपकी अपील रेफरेंस रिवियू एट रिविजन ठीक है यह मोस्ट इंपोर्टेंट है इससे कोश्चन आता है एक्जाम में ठीक प्रीलिम में भी आता है मेंस में भी आता है तो इन्हें आप अच्छी तरह से देख लेए इस पर विजिन को ठीक है अब इसमें जो ओर्डर साथ है ओर्डर्स 41-47 7 ठीक है यह आपने सारे देखने है तो इसको बहुत आता है पार्ट 9 sections आगी 116 तो 120 तक ठीक है पार 10 यह है इसमें sections आजाती है 120, 12, 131 तक ठीक है 4 5 आपर को फो वेक रूलज अर्डर्स तुर उसके बाद आता है पार्ट 11 इसमें सक्षिन साती है आपकी 132 to 158 ठीक है and these are about miscellaneous provisions provisions तो ठीक है फ्रेंड्स दिस आल अबोट टूरे लेक्टर आप इन सारे provisions को अच्छी तरह से आप एक बार गो थू कर लेके ठीक है तो आने वाली वीडियो में हम CPC के कुछ और provisions पढ़ेंगे important sections पढ़ेंगे तो बने रहे हैं मेरे साथ तो चैनल पर नए हैं अगर अब यहां तक आ गए हैं तो इसको subscribe करके जाएं और वीडियो को like कर दें share कर दें अपने friends के साथ तो ठीक है friends thank you for watching ठीक है जी मिलते है next lecture में thank you